iPhone 15 के साथ में iPhone 13 Pro को कंपेयर करने वाले हैं। हेलो जय Shri Ram guys, welcome to tech on trend. सबसे पहले इन दोनों की बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर दोनों के सबसे पहले डिफरेंस आता है साइड फ्रेम का। iPhone 15 में एल्यूमिनियम की साइड फ्रेम देके रखी है, 13 Pro में हमें स्टेनलेस स्टील की मिलती है जो कि ज्यादा सॉलिड है बट वेट में थोड़ा हैवी हो जाता है। और iPhone 15 जब आप हाथ में पकड़ोगे तो ये काफी ज्यादा लाइट वेट है। और दोनों में बटन प्लेसमेंट बिल्कुल सेम देके रखी है, अलर्ट स्लाइडर और वॉल्यूम रॉकर कीज। और सिम ट्रे की बात करें तो iPhone 15 में नीचे की तरफ देके रखी है और iPhone 13 Pro में यहाँ पर सेंटर में देके रखी है। और बाकी के डिजाइन जो है वहां पर भी थोड़ा डिफरेंस है। अगर नीचे की तरफ देखोगे तो iPhone 15 में टाइप सी पोर्ट है जो कि काफी ज्यादा काम में आता है, इसमें आप एसएसडी लगा सकते हो और भी बहुत कुछ हो जाता है। और बैक साइड की तरफ नजर डालें तो यहाँ पर दोनों फोन मैट फिनिश में आते हैं। iPhone 15 की जो ये बैक साइड है ये बहुत ज्यादा स्मूथ है और iPhone 13 Pro की अगर बैक साइड में आप टच करते हो तो iPhone 15 के कंपेयर में थोड़ी कम स्मूथ है, बट बैक साइड दोनों की काफी अच्छी लगती है, दोनों में फिंगरप्रिंट्स नहीं आते हैं। और यहाँ पर 13 Pro में आपको एक एक्स्ट्रा टेलीफोटो लेंस मिल जाता है थ्री एक्स जूम के साथ में, बट यहाँ पर टेलीफोटो लेंस तो नहीं है, 48 मेगापिक्सल का Camera सेंसर मिल जाता है। Camera कंपेयर में मैं आपको बताऊंगा। गाइस iPhone 15 की स्क्रीन पर फिलहाल मैंने ऐसे ही iPhone 14 का स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा दिया था, तो उस वजह से यहाँ पर बबल्स भी आ गए हैं, तो इसको थोड़ा सा इग्नोर करना वीडियो में, क्योंकि अभी तक मेरे पास आए नहीं है अच्छी क्वालिटी के टेम्पर ग्लास और स्क्रीन प्रोटेक्टर, तो फिर मैंने अभी तक लिए नहीं है इसके लिए। अगर डिस्प्ले की तरफ नजर डालें तो यहाँ पर काफी डिफरेंस है। 15 में हमें डायनेमिक आइलैंड मिल जाता है जो कि काफी ज्यादा अच्छा लगता है देखने में, और डिस्प्ले 15 की ज्यादा बढ़िया लगती है देखने में और बड़ी भी लगती है। वैसे तो सेम ही साइज है बट डायनेमिक आइलैंड होने की वजह से बड़ी लगती है 13 Pro के मुकाबले। बट गाइस यहाँ पर सबसे बड़ा डिफरेंस है जब आप डिस्प्ले को यूज करोगे, यहाँ पर 15 में हमें 60 हर्ट्ज वाली डिस्प्ले मिलती है, तो जब आप स्क्रॉलिंग करते हो तो यहाँ पर डिफरेंस सामने नजर में आता है। 13 Pro ज्यादा स्मूथ है और ज्यादा मजा आता है इसे यूज करने का। बाकी बिल्ड क्वालिटी में देखा जाए तो यहाँ पर 13 Pro में ज्यादा स्टेडी फील होता है, क्योंकि यहाँ पर स्टेनलेस स्टील का यूज किया है और हमने इसका वाटर टेस्ट भी किया, उसमें भी इसने सर्वाइव कर लिया था। iPhone 15 का भी हम करेंगे वाटर टेस्ट। और बाकी दोनों में सेरेमिक शील्ड यूज किया फ्रंट साइड में, काफी सॉलिड है, स्टडी है, बट स्क्रैचेस बहुत जल्दी आ जाते हैं, तो टेम्पर ग्लास यूज करना पड़ेगा आपको। फेस आईडी की स्पीड देखें यहाँ पर तो दोनों में सेम ही है, कोई डिफरेंस नहीं है। 13 Pro और 15 में सेम ही स्पीड मिलती है फेस आईडी की, दोनों सेम टाइम पर अनलॉक हो रहे हैं। इंडोर ब्राइटनेस में कोई डिफरेंस आपको नजर में नहीं आएगा, बट गाइस आउटडोर में काफी डिफरेंस है, क्योंकि 15 में हमें 2000 पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, तो यहाँ पर आप डिफरेंस देख सकते हो। 15 में 48 मेगापिक्सल का Camera है और अगर आप सेटिंग्स में आते हो तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाती है, आप 24 मेगापिक्सल में फोटो क्लिक कर सकते हो और आप रेजोल्यूशन कंट्रोल को अनेबल कर देते हो तो फिर Camera सेटिंग में आने के बाद आपको ऊपर ऑप्शन मिल जाती है, यहाँ से आप 48 मेगापिक्सल में भी फोटो क्लिक कर सकते हो। और 13 Pro में भी आप apple प्रो रो में फोटो तो क्लिक कर सकते हो, पर यहाँ पर Camera का सेंसर छोटा है
और apple प्रो रेज में आप वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हो।
इन दोनों की Camera यूआई की बात करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो 13 Pro में हमें अल्ट्रा वाइड जो कि हमें 15 में देखने को मिलता है, दोनों की रेंज बराबर ही है और वन एक्स।
और 2x देखने को मिलता है हमें 15 में और 13 Pro में 3x देखने को मिलता है। तो यहाँ पर 3x की क्लियरिटी बहुत अच्छी है क्योंकि यहाँ पर अलग से यहाँ पर टेलीफोटो लेंस देके रखा है जो कि बैकग्राउंड को थोड़ा अच्छे से ब्लर कर देता है। और 15 में अगर हम 3x जूम करें तो यहाँ पर डिटेल और क्लियरिटी हमें ज्यादा देखने को मिलती है, पर बैकग्राउंड ब्लर हमें iPhone 13 Pro की तरह देखने को नहीं मिलता है क्योंकि यहाँ पर लेंस अलग दे के रखा है। इसके अलावा बाकी के मोड्स की बात करें 15 में हमें एक्शन मोड भी मिल जाता है जो कि 13 में देखने को नहीं मिलता है। सिनेमैटिक मोड की बात करें तो 15 में वो भी बेटर है क्योंकि यहाँ पर आप 4K में वीडियो बना सकते हो और स्लोमो दोनों में सेम ही देके रखा है। टाइम लैप्स और बाकी सब सेटिंग्स यहाँ पर सेम ही देखने को मिलती है। अब दोनों में हम फोटो क्लिक करते हैं और फोटो को ओपन करते हैं और एडिट्स में आ जाते हैं तो यहाँ पर 15 में हमें एक ऑप्शन मिल जाती है, आप पोर्ट्रेट में फोटो को कन्वर्ट कर सकते हो और बैकग्राउंड ब्लर हो चुका है। और 13 Pro में ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलती है अपडेट के बाद में भी। तो ये भाई बहुत अच्छे से वर्क करता है और बहुत ही फोटो को अमेजिंग बना देता है। तो ये फीचर आपको 15 में देखने को मिलेगा। दोनों में अगर हम मैक्स जूम की बात करें 13 Pro में 15x दे के रखा है और 15 में 10x दे के रखा है। बट गाइस मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ, दोनों से मैं फोटो क्लिक करता हूँ तो गाइस रिजल्ट हमारे सामने है। तो बड़े सेंसर होने की वजह से यहाँ पर iPhone 15 ने जो फोटो क्लिक किया है उसका रिजल्ट ज्यादा बेटर है। टेक्स्ट आप अच्छे से क्लियर पढ़ सकते हो। और अभी मैंने 15 का 48 मेगापिक्सल ऑन कर दिया है और 13 Pro का रो ऑन कर दिया है। तो 13 में 3x और 15 में 2x में फोटो क्लिक करते हैं। गाइस इस फोटो में जो रिजल्ट है वो आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर अगर मैं जूम करता हूँ 15 में और 13 Pro में जूम करता हूँ तो गाइस 13 Pro का फोटो जो वो बेटर निकल के आया है क्योंकि यहाँ पर अलग से टेलीफोटो लेंस मिलता है तो उस वजह से 13 का रिजल्ट ज्यादा बेटर है। यहाँ पर 48 मेगापिक्सल Camera है बट फिर भी 13 Pro का जो रिजल्ट है वो ज्यादा बेटर आया है। 15 में मैंने 48 मेगापिक्सल ऑन कर दिया है और 13 Pro में मैंने रो मोड ऑन कर दिया है और दोनों का जूम मैंने 2x पर कर दिया है। और अभी फोटो क्लिक करते हैं तो दोनों में हम जूम करके देखते हैं। तो ये 15 में मैंने जूम कर दिया है और 13 में भी जूम करता हूँ तो यहाँ पर मैं नीचे देख पा रहा हूँ, यहाँ पर टेक्स्ट क्लियर हमें 15 में नजर आ रहे हैं। 13 Pro में 2x में उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आया है। और स्क्रीन पर भी जूम करके देखते हैं तो यस गाइस यहाँ पर 2x की परफॉर्मेंस 15 के बेटर है। तो गाइस यहाँ पर मैं परफॉर्मेंस की बात करूं, दोनों ही सेम लेटेस्ट वर्जन पर रन कर रहे हैं, पर परफॉर्मेंस में यहाँ पर मुझे कुछ जगह पर 13 Pro अच्छा लगा, कुछ जगह पर हमारा 15 अच्छा है। अगर मैं बीजीएमआई गेम की बात करूं तो iPhone 15 में आप 60 FPS पर खेल सकते हो और iPhone 13 में आप 90 FPS पर भी खेल सकते हो क्योंकि यहाँ पर 120 हर्ट्ज वाला डिस्प्ले है। बट iPhone 15 में एक एडवांटेज है, आगे जब और अपकमिंग गेम्स आएंगी अच्छी अच्छी तो इतना कैपेबल होगा ये कि उन गेम्स को अच्छे से रन कर पाएगा ये, और हो सकता है उस टाइम iPhone 13 उतना अच्छे से रन ना करे। और बाकी परफॉर्मेंस में सिर्फ 19-20 का फर्क है, ज्यादा फर्क है नहीं। अब गाइस दोनों में ऐप्स ओपन करके देखते हैं। गाइस यहाँ पर 13 Pro में फास्ट ऐप ओपन होगी, एक बार फिर से करते हैं।
यस गाइस 13 Pro में फास्ट हो रही है ये ओपन। अभी पॉडकास्ट ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ पर 15 ने फास्ट ओपन किया। यस 15 फास्ट ओपन कर रहा है। और ऐप स्टोर की बात करें तो यहाँ पर 13 Pro फास्ट ओपन कर रहा है। अब गाइस मैं बैटरी बैकअप की बात करूं, पहले मैं आपको बैटरी हेल्थ दिखा देता हूं। 13 Pro की 88% है और 15 नया हमारा तो 100% है। तो जब मेरे पास 13 Pro नया नया आया था तो उस टाइम ये एक दिन आराम से निकाल के दे देता था। और 15 की बात करूं तो ये भी काफी अच्छी बैटरी निकाल रहा है। आप यहाँ पर बैटरी ग्राफ देख सकते हो, यहाँ से आपको काफी आइडिया लग जाएगा। स्क्रीन ऑन टाइम इसका फोर्टीन आवर ट्वेंटी मिनट है। तो बैटरी बैकअप ये भी एक दिन से ज्यादा निकाल के आराम से दे दे रहा है। इसमें मैंने नॉर्मल यूज ही किया, Camera यूज किया, गेमिंग थोड़ी बहुत की, बीजीएमआई गेम। इसके ऊपर मैं बीजीएमआई के ऊपर एक अलग से वीडियो लेके आऊंगा। तो बैटरी बैकअप इसका भी बहुत जबरदस्त है, एक दिन से ऊपर ये निकाल के दे दे रहा है नॉर्मल यूज पर। और अगर आप हैवी यूज करोगे तो एक दिन तो ये आराम से निकाल के दे ही देगा। और iPhone 13 Pro की बात करें तो जब ये नया था तो ये भी इसके आसपास बैटरी निकाल के देता था, बट मुझे 15 की थोड़ी सी बेटर लगी 13 Pro से बैटरी। यहाँ पर गाइस मैं दोनों का Camera काफी देर से यूज कर रहा था। एक बात मैंने नोटिस की, iPhone 15 बैक साइड से काफी हीट हो चुका है iPhone 13 Pro के मुकाबले। तो ये apple को जल्दी फिक्स करना चाहिए। हालांकि इसके लिए apple ने एक अपडेट भी दी थी, पर उसके बाद भी अभी तक भी Camera यूज करने पर ये हीट हो रहा है। 13 Pro में हीट कंट्रोल बेटर है क्योंकि मैं दोनों में सेम टाइम पर ही यूज कर रहा हूँ। तो फिर गाइस दोनों फोन को मैंने अच्छे से रिव्यू किया, कंपेयर किया और मैंने काफी सारी बातें क्लियर करने की कोशिश भी की है इस वीडियो में। तो आपने बस अपने नीड के अकॉर्डिंग देखना है कि आपके लिए कौन सा सही रहेगा। यहाँ पर अगर मैं 13 Pro की बात करूँ तो वहां पर एक्स्ट्रा टेलीफोटो लेंस होने की वजह से आप अच्छे पोर्ट्रेट फोटो क्लिक कर सकते हो। और 15 की बात करें तो वहां पर 48 मेगापिक्सल का Camera है जिसमें डिटेल काफी सही आती है और 4K सिनेमैटिक मोड मिल जाता है, एक्शन मोड मिल जाता है। वहां पर एक अलग एडवांटेज है। तो यहाँ पर इन दोनों फोन का कुछ ऐसा है कि आपने बस अपने नीड के अकॉर्डिंग देखना है। सारी बातें मैंने आपको बता दी, आपने डिसाइड कर लेना है। दोनों फोन काफी बड़े हैं, मुझे दोनों काफी बढ़िया लगे, बस आपने देख लेना है कि आपको कौन सा सूट बैठता है। तो फिर गाइस ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और अपने VLOG CHANNEL का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहां पर भी आ जाना। बड़े बड़े ब्लॉग्स वहां पर भी आपको मिलते रहेंगे। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Love you all guys, take care and bye bye.